ये मेरे सामने पड़े हैं दो Chelsea boots, इसमें से एक सस्ता है एक महंगा है। इन्हें मैंने ऑर्डर नहीं किया, मैंने सरी को बोला था कि तू अमेजन पे जाके एक चेल्सी बूट महंगा और एक सस्ता ऑर्डर कर दे। इन्हें हम किन पैरामीटर्स के ऊपर टेस्ट करेंगे, एक suede की क्वालिटी, स्टिचिंग, सोल की क्वालिटी कैसी है, उसकी जो हमारी लाइनिंग है पहन के कैसी फील आती है या फिर पहनने के बाद कैसी शेप आती है, कैसी स्मेल आ रही है उसमें से, इन सारी चीजों के ऊपर हम इसे टेस्ट करेंगे। तो इस जादू एक कपड़े को उठाते हैं और देखते हैं कि इसमें से कौन सा महंगा है कौन सा सस्ता है। लेकिन मेरे सामने अगर फर्स्ट इंप्रेशन से देखा जाए तो सबसे पहले इनकी क्वालिटी को टेस्ट करते हैं। क्वालिटी में क्या है कि जो मेरे हिसाब से जो अच्छी suede होती है, उस जो अच्छी एक अच्छी क्वालिटी की suede होती है उस पर इतनी ज़्यादा शाइनिंग नहीं आती, इस पर अच्छी बहुत ज़्यादा अच्छी शाइनिंग आ रही है। लेकिन वही अगर मैं इस चेल्सी बूट की बात करूँ, इसकी जो suede के ऊपर है वो इतनी ज़्यादा शाइन नहीं है, बिल्कुल भी ये चमक नहीं रहा है। तो कहीं ना कहीं अगर मैं वैसे फर्स्ट नज़र से देखूँ, फर्स्ट नज़र से तो मुझे suede में इसकी क्वालिटी थोड़ी अच्छी लगी है एज कंपेयर टू दिस। लेकिन अगर हम वैसे टेस्ट करें कि अगर हम इसके ऊपर टेस्टिंग करेंगे, वाटर टेस्ट, आपको क्या करना है कि हल्का सा ऐसे हल्की सी उंगलियां गीली करनी है और इसके ऊपर डालनी है। अगर मैं इसके ऊपर डालूं, जो हमारा ये वाला चेल्सी बूट है, इसके ऊपर देखें जो पानी है वो बिल्कुल सोख रहा है, ये वाली जो suede है वो पानी को बिल्कुल सोख रही है। लेकिन अगर ऐसे ही अगर मैं इसके ऊपर डालूं तो देखें पानी, ये वाली जो suede है वो पानी को सोख नहीं रही है। अब ये इसके अंदर पानी सोखेगी ये, लेकिन धीरे धीरे सोखेगी। जैसे देखिए जो हमें ये ऊपर ये बबल सा है ये ऊपर दिख ही रहा है, लेकिन इसके ऊपर जब हमने डाला वो उसके अंदर पूरा उसने सोख ही लिया। अभी देखो इसको काफ़ी टाइम हो गया लेकिन अभी भी पानी इसके ऊपर है। तो कहीं ना कहीं इस मामले में तो ये वाला शूज़ जीत रहा है। इसकी suede की क्वालिटी ज़्यादा अच्छी है और इसकी suede की क्वालिटी इतनी ज़्यादा अच्छी नहीं है। अब बात कर लेते हैं स्टिचिंग की। स्टिचिंग में देखें अगर जो मैं इसमें हम अगर स्टिचिंग को देखें तो अगर मैं दोनों की स्टिचिंग को देखूँ तो मुझे दोनों की स्टिचिंग ऑलमोस्ट सेम ही लग रही है। अगर मैं थ्रेड की क्वालिटी को भी देखूँ कि देखने से ही अगर हम इसको जज करें तो, बाकी तो पहन के पता चलता है, लेकिन देखने से ही हमें बहुत कुछ जज हो जाता है। तो दोनों की थ्रेड की क्वालिटी ऑलमोस्ट सेम लग रही है, कोई इतनी ज़्यादा थ्रेड की क्वालिटी में ज़्यादा फर्क नहीं है। तीसरा हम देखेंगे कि सोल की क्वालिटी, अगर मैं देखूं तो इन दोनों में रबर सोल ही लगा हुआ है। हालांकि जो बहुत ही ज़्यादा अच्छी क्वालिटी के हमारे Chelsea boots होते हैं उनमें जो सोल होता है ना वो भी लेदर का होता है, उसमें रबड़ का कम इस्तेमाल किया जाता है, लाइक मिक्सचर होता है, लेकिन इन दोनों में दोनों में ही रबर सोल है। अब अगर हम बात कर लेते हैं इस इलास्टिक की, इससे पहले कि हम इसके अंदर जो इनसाइड सोल है उसको देखें, अब इसके इलास्टिक की बात कर लेते हैं। अगर मैं इस शूज़ का इलास्टिक देखूँ तो इस शूज़ का इलास्टिक भी उतना ही मुझे सेम क्वालिटी का लग रहा है और इस शूज़ का इलास्टिक भी मुझे सेम क्वालिटी का ही लग रहा है। लेकिन अब फ़र्क कहाँ पे आएगा, जो मुझे फ़र्क लग रहा है वो लग रहा है, इसको पहले अंदर से देखते हैं कि अंदर से कैसा है। सोल लगा हुआ है वो लगा हुआ है, अगेन कोई लेदर का सोल नहीं लगा हुआ है, अगेन वो हमारा कपड़े का ही लगा हुआ है। अब जो ये सोल है इसका अगर हम इसका सोल देखें, इसका अंदर से सोल कैसा है, इसका अंदर से सोल है वो कपड़े का नहीं है, वो एक पॉलिएस्टर, जो हमारा पॉलिएस्टर होता है ना, उसका सोल है। अब इनसाइड सोल में ये कहीं ना कहीं बाजी मारा है, लेकिन सिर्फ पॉलिएस्टर के कारण। बट अगर हम देखें कि इसकी suede की क्वालिटी, जैसे हमने टेस्ट किया कि ज़्यादा अच्छी है और इसके अंदर कपड़े का सोल लगाया तो ये कहीं ना कहीं ब्रीदेबल होगा और ये कम ब्रीदेबल होगा, क्योंकि ये अभी की टेस्टिंग के हिसाब से ये पॉलिएस्टर है, ये suede नहीं है। तो यानी कि हम इसको बोल सकते हैं कि ये एक फेक suede है, इसमें जो ब्रीदेबिलिटी होगी वो कम होगी। अब ब्रीदेबिलिटी कम होगी तो यानी कि क्या होगा कि आपके पैरों में से स्मेल आएगी। जब आप इसे पहनेंगे तो बहुत ज़्यादा कम चांसेस है, क्योंकि ये ब्रीदेबल है, इसमें कम चांसेस है कि आपके पैरों में से कम स्मेल आएगी। इसमें थोड़ी सी जो स्मेल आ रही है वो जैसे हम कोई लेदर का शू बाय करने जाते हैं तो लेदर के शू में से स्मेल आती है, वैसी आ रही है। <coughs> इसमें जो स्मेल आ रही है वो आ रही है ग्लू की, कि जब भी हम किसी शू को कैसे किसी ग्लू का इस्तेमाल किया होता है, जैसे वो हम घर पे बनाते हैं तो घर में जो हमारे वो कारपेंटर होता है, वो कारपेंटर एक ग्लू का इस्तेमाल करता है ना, उस ग्लू की स्मेल आ रही है। आई बिलीव कि इसको, इसमें जो ग्लू का ज़्यादा बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया गया है, ये तो पक्का पैरों में से स्मेल लेके आएगा ही आएगा। लेकिन वही अगर हम इसके स्ट्रक्चर की बात करें, क्योंकि चेल्सी बूट में जो शू की स्ट्रक्चर होती है ना वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है मेरे लिए। अब इसमें इसे जब हम पहनेंगे ना तो क्या होगा कि ये जो इसकी स्ट्रक्चर है ये बिगड़ जाएगी, क्योंकि चेल्सी शूज की स्ट्रक्चर बिगड़नी ही बिगड़नी है। ये मेरा ज़ारा वाला शू देना, ये मेरा ज़ारा का शू है चेल्सी बूट, आपने बहुत बार देखा होगा। ये मैंने ऑलमोस्ट फाइव थाउजेंड के आसपास लिया था, एग्जैक्ट फाइव थाउजेंड सिक्स थाउजेंड के बीच में लिया था। ऑलमोस्ट तीन साल हो गए और अभी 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 इस सीजन मैंने इसे ड्राई क्लीन कराया और अभी ये पहनने लायक है। अब दोबारा स्ट्रक्चर पे बात करते हैं। इसकी स्ट्रक्चर जो पहले थी वो बिल्कुल अच्छी, बहुत अच्छी तरह स्ट्रक्चर थी, लेकिन अगर अब अगर इसको मैं हाथ डालूं तो यहाँ पे देखें, अगर इसकी स्ट्रक्चर की बात करें और अगर हम इसके साथ इसकी स्ट्रक्चर की बात करें तो इसकी जो स्ट्रक्चर है ये यहाँ से इतनी ज़्यादा प्रोफेशनल स्ट्रक्चर नहीं है जो कि रियलिटी में चेल्सी बूट की होनी चाहिए। होगा क्या इस बूट में, ये बूट आपका कुछ ऐसा बन जाएगा, ये साइड पे आपको फोटो आ रही होगी। क्या होगा कि ये बूट जब आप पहनोगे तो ये यहाँ से चौड़ा हो जाएगा, क्योंकि ये एक जो फैब्रिक है ना, ये फैब्रिक वैसा है कि ये जैसे जैसे आप पहनेंगे ये चौड़ा होगा। लेकिन इसमें क्या है कि इसमें मैंने बहुत ज़्यादा पहना है और इसकी शेप वैसी ही रही है और इसकी suede की जो क्वालिटी है वो मुझे इसके कंपैरिजन से ज़्यादा अच्छी लग रही है। तो मुझे कहीं ना कहीं इस बूट से एक्सपेक्ट कर सकता हूँ कि इसकी जो शेप में है वो इतना ज़्यादा जो डिफरेंस है, जो यहाँ से शेप होती है हमारी, जो यहाँ से शेप है वो ज़्यादा नहीं आएगा just because of the suede quality. इसीलिए मैं बोलता हूँ कि चेल्सी बूट में आपकी suede की क्वालिटी बहुत ज़्यादा मैटर करती है। चेल्सी बूट ट्रेंड में चल रहे हैं, इसीलिए बहुत ज़्यादा फेक भी आ रहे हैं। अब इन दोनों में से कौन सा महंगा है कौन सा सस्ता है, आई बिलीव कि ऑब्वियस है कि ये वाला जो शू है इसके अंदर से भी देखे, एक अभी अभी मैंने एक चीज नोट की, अंदर से देखे इसकी स्ट्रक्चर कैसी है, ये देख रहे हैं एक चीज, अंदर से ये कैसे आ रहा है, लेकिन अगर इसकी हम अंदर से स्ट्रक्चर देखें तो वो बिल्कुल एक बिल्कुल सही है। जो हमारा यहाँ से स्ट्रक्चर बन रही है वो बिल्कुल सही है। तो होगा क्या कि जब आप इसे वॉक करेंगे तो ये स्ट्रक्चर और ज़्यादा ख़राब होती जाएगी। जब ये स्ट्रक्चर ख़राब होगी तो ये चीज़ ऐसे फॉल हो जाएगी, लेकिन इसमें उसके होने के चांसेस कम है। जस्ट मैं ट्रस्ट कर रहा हूँ इसकी suede की लेदर के कारण, क्योंकि मैंने इस suede को काफ़ी ट्रस्ट किया है इस रीज़न के कारण। अब इन दोनों में से जहां तक मेरा है, मैं बहुत ज़्यादा श्योर हूं कि ये वाला सस्ता है, ये वाला महंगा है, लेकिन अगर मुझे प्राइस गेस करना हो कि इन दोनों का प्राइस क्या हो सकता है, आई बिलीव कि ये जो हमारी लोकल मार्केट होती है उसमें मिल जाता है, बड़े आराम से मिल जाता है। जो लोकल हमारी शॉप्स होती हैं, जो हमारी लोकल बूट शॉप होते हैं, तो इसकी जो प्राइस रेंज होगी वो होगी हमारी आ, हज़ार ग्यारह सौ के आसपास। बार्गेनिंग करके शॉप के ऊपर आपको अगर आप बार्गेनिंग अच्छी कर लेते हो तो या नौ सौ के आसपास मिल जाएगा। तो अगर मैं इसकी कॉस्ट की बात करूं तो अगर मैं इसकी कॉस्ट की बात करूं तो ये अमेजन से है, वह उसमें ब्रांड वैल्यू भी होगी। आ, इसकी कॉस्ट होगी हमारी ट्वेंटी फाइव हंड्रेड के आसपास। आप बताओ क्या मैंने प्राइस सही गेस किया है? बताओ इसका क्या है? नहीं, गलत गेस किया है। क्यों? इसका, इसका कितना है?
Double one five seven.
हाँ तो ये तो ठीक है ना, हज़ार के आसपास मैंने बोला था, हज़ार के आसपास।
हाँ।
लेकिन अगर इसका price double one five seven है ना, तो आप इसे लोकल शॉप पे ले लो, वहाँ पे बार्गेनिंग भी हो जाएगी। ऑनलाइन अगर कोई डिस्काउंट वगैरह चल रहा हो तो ले लो। डबल वन फाइव सेवन में ये मेरे को हम्म, ठीक है, महंगा सा लग रहा है। इसका कितना है? ये पच्चीस सौ के आसपास बोला था मैंने,
वन सिक्स नाइन नाइन.
यानी कि सत्रह सौ के आसपास का है।
हाँ।
ये सत्रह सौ के आसपास का मेरे को बिल्कुल वर्थ लग रहा है, क्योंकि इसकी क्वालिटी के हिसाब से अगर मैं उसका प्राइस देखूं जो मेरा ज़ारा वाला वो कहाँ पाँच हज़ार का ले। तो इस तरह से आपको चीप और एक वर्थ ऑफ द मनी, जो आपके पैसे की वर्थ हो, उस चेल्सी बूट में कैसे डिफरेंस निकालना है। यदि वीडियो पसंद आई, like comment share and subscribe. अगर ऐसा बिल्कुल लाइव कंपैरिजन की वीडियोस आप और देखना चाहते हो देन नीचे कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर बताना। मैं आपका यार दोस्त ऋषि अरोड़ा साइनिंग ऑफ, मिलते हैं अगली वीडियो में।